क्या Anal sex सेफ है? गुदा मैथुन करना सही है, गलत है? इसके बारे में आज बातचीत करते हैं। मेरा नाम है डॉक्टर Dr. Deepak Kelkar. मैं मनोविकार, सेक्स रोग, सम्मोहन तथा व्यसन मुक्ति तज्ञ हूँ। महाराष्ट्र में अकोला में पिछले सैंतीस साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। काफ़ी लोग पूछते रहते हैं, हमें वीडियो कॉल्स, ऑडियो कॉल्स आते रहते हैं और पूछते रहते हैं कि क्या हमें Anal sex करते हैं तो क्या ठीक है, वो करना चाहिए, सेफ है? ऐसे काफ़ी सारे सवाल हमें आते रहते हैं। देखिए, Anal sex करना कोई गलत नहीं है, Anal sex सेफ है, मगर उसमें कुछ प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है। क्या है कि वजाइनल सेक्स जो है, योनि मार्ग से जब आप सेक्स करते हैं तो योनि जो है वो उसको इलास्टिसिटी बहुत ज़्यादा है और वो पेनिस को अकोमोडेट अच्छी तरह से कर सकती है। उसमें टेयर होना, फट जाना, ऐसे चांसेस बहुत कम होते हैं। उससे उल्टा यदि Anal sex करते हैं तो एनल एनस ये जो भाग है, ये जो हिस्सा है, ये अपने पाचन तंत्र का हिस्सा है, उसमें से फीकल मैटर बाहर आता है, मतलब लेट्रिन बाहर आती है। वहाँ की जो वॉल्स है वो वॉल्स बहुत थिन होती रहती है, तो वो फट जाने के चांसेस ज़्यादा है, वहाँ अल्सर होने के, जख्म होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो ये हमने ख्याल रखना चाहिए कि वहाँ जख्म हो सकती है, वहाँ दर्द हो सकता है और फिर उसके लिए हमने प्रिकॉशन लेना ज़रूरी है। तो फिर क्या प्रिकॉशन लेना चाहिए? एक तो यह है कि दर्द दर्द क्यों होता है? क्योंकि वो पार्ट जो है वो सूखा रहता है। वजाइनल सेक्स में क्या होता है कि जैसी स्त्री जो है वो एक्साइट हो जाती है तो उसका स्राव होता है, वहाँ लुब्रिकेशन होता है, वहाँ चिकनापन आता है और चिकनापन आने की वजह से पेनिस अंदर आराम से आसानी से जाता है। अब Anal sex में ऐसा होता नहीं है, वहाँ कोई चिकनापन नहीं आता है, वहाँ कोई लुब्रिकेशन होता नहीं है। तो फिर Anal sex करने के समय आपने लुब्रिकेंट्स या लुब्रिकेटिंग जेली का वापर करना जरूरी है। यदि वहाँ कोई जख्म है, अल्सर है या कोई बीमारी है एनस के जगह पे, तो फिर एड्स होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तो फिर वो भी प्रिकॉशन हमने लेनी है, हमने कंडोम का वापर करना बहुत ज़रूरी है। देखो, वहाँ से फीकल मैटर बाहर आ रहा है, उसमें भी बैक्टीरिया हो सकते हैं, उसमें भी फंगस इन्फेक्शन हो सकता है, तो फिर वो यदि पेनिस को लग गया तो वहाँ से चांसेस है कि पुरुष को भी वो इन्फेक्शन हो जाएगा। तो कंडोम वापरना बहुत ज़रूरी है और कंडोम वापरने से और एक फ़ायदा होता है कि कंडोम से लुब्रिकेशन भी अच्छा हो जाता है। अभी जब यदि आप Anal sex करते हो और Anal sex के बाद में यदि आपको वजाइनल सेक्स करना है तो कंडोम को चेंज करना जरूरी है, वही कंडोम नहीं वापरना चाहिए तो फिर इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। अभी सबसे ज़्यादा महत्व का क्या है? सबसे ज़्यादा महत्व का यह है कि दोनों पार्टनर का कंसेंट, मतलब दोनों पार्टनर की लाइकिंग।
तो कंसेंट लेना मतलब राजी करना, और राजी करके दोनों ने हाँ बोलना, मतलब स्त्री ने हाँ बोलना Anal sex के लिए बहुत ज़रूरी है, ज़बरदस्ती नहीं करना है। यदि वो एंजॉय नहीं करती है, क्योंकि देखो लुब्रिकेशन नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी कम है, तो दर्द होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। एक बार दर्द यदि हो गया तो स्त्री अगले बार नहीं बोलेगी। तो फिर इसके लिए हमने कंसेंट लेना बहुत ज़रूरी है। कंसेंट ले लो, और कंसेंट लेने से ही फ़ायदा होगा, क्योंकि अच्छी तरह से सेक्स हो सकता है। अभी यदि बार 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 यदि Anal sex करते हैं, गुदा मैथुन करते हैं, तो फिर क्या होगा? बहुत ज़्यादा बार करते हैं तो मसल्स वीक हो सकती है, और मल जो बाहर आता है तो मल कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, ऐसी स्थिति हो सकती है। बहुत ज़्यादा सेक्स कर लिया तो मालूम ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि वो यदि मसल्स बार बार टीयर हो रही है, बार बार वीक हो रही है, तो फिर मल जो बाहर आता है उसको जो हम कंट्रोल कर सकते हैं वो कंट्रोल करने की स्थिति नहीं रहेंगी। कुछ महीनों साल बाद में ऐसा हो सकता है कि जो मल है वो वैसे ही बाहर आ जाएगा। तो ये भी एक उसका साइड इफेक्ट है। अदरवाइज यदि दोनों पार्टनर एंजॉय करते हैं तो Anal sex करना कोई गलत नहीं है, Anal sex कर सकते हैं, मगर कंसेंट लेना मतलब राजी करना, दोनों ने राजी होना और दोनों ने एंजॉय करना, ये बहुत ज़रूरी है। लुब्रिकेशन या लुब्रिकेंट जेली का वापर करना ना भूलिएगा और कंडोम का वापर करना ना भूलिएगा। ये प्रिकॉशन यदि लेते हैं तो डेफिनेटली आपको Anal sex करने में भी एंजॉयमेंट आ सकता है। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लोगों को शेयर करो। Thank you very much.